एंकर केबल्स हैं। एंड एंकर केबल्स के अलावा हम आपका पढ़ेंगे कि आपका towers पे क्या फोर्सेस ट्रांसफ़र होती है, राइट। क्योंकि जो आपकी केबल्स होती हैं, जैसे कि आपकी Suspension केबल होती है, वो आपका सारा लोड कैरी करती है, है ना, in the form of tension, and then वो टेंशन आपका ट्रांसफ़र होता है एंकरेज पे। बट बीच पे आपका एक टावर आते हैं, जो towers होते हैं आपके, उनमें आपका कितना फोर्स ट्रांसफ़र होगा फ्रॉम केबल्स, कितनी रिएक्शंस उन पर डेवलप होगी, उनको हम आज देख लेते हैं, ठीक है। तो आपके जनरली टावर के ऊपर जब आपकी केबल पास करती है टावर के ऊपर से, टावर के ऊपर से, तो वहाँ पे जनरली आपके दो टाइप के सपोर्ट्स रहते हैं। एक आपका होता है गाइड पुली सपोर्ट, एक आपका होता है रोलर सपोर्ट, है ना। ये हमने आपका देखा था जब आपका हमने इंट्रोडक्शन पार्ट किया था, राइट, क्लियर है। तो वही चीज़ें आपके यहाँ पे लिखी है, जैसे कि आपका suspension cable is supported on either sides on the supporting tower. The anchor cables transfer the tension of the suspension cable to the anchorage consisting of huge mass of concrete. There are generally two arrangements for this as shown in the figure. One is guided pulley support and other is roller support, है ना। तो आ, आपको ये ऑलरेडी बता, बता चुका हूँ मैं। आपका Suspension केबल कौन सी केबल होती है आपकी, एंड एंकर केबल कौन सी केबल होती है, आपको बताया था मैंने आप लोगों का कि आपका एक, एक टावर होता है एंड एक्चुअली में आपके मिनिमम टू towers होते हैं, राइट। तो from tower one to tower two जो आपकी केबल जा रही होगी, इस केबल को हम कहते हैं आपका Suspension केबल। इसको हम Suspension केबल क्यों कहते हैं? क्योंकि आपका इस केबल से सस्पेंडर्स आपके अटैच होते हैं, राइट, इस तरीके से। तो जिस केबल में आपके सस्पेंडर्स अटैच होते हैं उसको हम Suspension केबल कहते हैं, राइट। फिर आपकी जब Suspension केबल इस टावर के ऊपर से दूसरी तरफ जाती है, देखो ये आपकी Suspension केबल होती है, एंड Suspension केबल जब आपके टावर के ऊपर से पास होती है तो जो केबल आपकी टावर एंड एंकरेज को कनेक्ट करती है, आपका एंकरेज क्या होता है, एक ह्यूज मास ऑफ कॉन्क्रीट होता है जो आपके ग्राउंड के नीचे रहता है ना, जो आपका सारा लोड सपोर्ट करेगा आपका केबल्स का, है ना। केबल कहीं ना कहीं तो आपका लोड ट्रांसफ़र करेगी, तो केबल आपकी एंकरेज पर ट्रांसफ़र करती है और एंकरेज आपका ग्राउंड में ट्रांसफ़र कर देता है, राइट। तो एंकरेज आपका जनरली किससे बनता है, कॉन्क्रीट से बनता है। ह्यूज मास ऑफ कॉन्क्रीट रहता है, काफ़ी बड़े कॉन्क्रीट ब्लॉक रहते हैं जिसमें आपकी केबल अटैच रहती है, राइट। तो जो केबल आपकी टावर एंड एंकरेज के बीच में रहती है, the tower which connects, the cable which connects tower and anchorage is called anchor cable, है ना। इसको हम आपका एंकर केबल कहते हैं।
ओके, तो एंकर केबल एंड इसको हम कहते हैं आपका Suspension केबल, है ना। सस्पेंशन क्यों बोल रहे हैं? क्योंकि इसमें सस्पेंडर्स आपके लट-, हैं अटैच, ठीक है। तो suspension cable and anchor cable आपकी किस तरीके से यहाँ पर अटैच रहती है आपस में, उसके लिए आपके दो अरेंजमेंट्स आते हैं। एक आपका होता है गाइड पुली सपोर्ट, एक होता है आपका रोलर सपोर्ट, ठीक है। तो दोनों ही सपोर्ट के कारण आपका डिफरेंट डिफरेंट आपको towers में रिएक्शन देखने को मिल सकती है। तो पहले आपका हम गाइड पुली सपोर्ट देख लेते हैं, देन आपका रोलर सपोर्ट देख लेते हैं कि इन दोनों में क्या डिफरेंस है। तो फर्स्ट हम बात करते हैं आपका गाइड सपोर्ट की, गाइड पुली सपोर्ट के बीच में, ठीक है। देखो गाइड सपोर्ट तो आपका काफ़ी, ये पुली सपोर्ट तो काफ़ी सिंपल सा है। आपका एक पुली टाइप की होगी यहाँ पे, जैसे कि आप पुली आपने कहाँ देखते हो आप लोग जनरली पुली, आ, जो आपके वेल्स वगैरह होते हैं वहाँ पे आपने पुली देखा होगा, राइट। आपका एक सर्कल होता है इस तरीके से, इस सर्कल के ऊपर से आपका क्या होती है, केबल पास करती है, राइट, इस तरीके से, क्लियर है। तो जनरली आपकी सेम ही केबल होती है, राइट, जो आपकी जो इस सर्कल के ऊपर से पास कर रही होती है। तो ड्यू टू दिस आपका दोनों ही केबल में आपका सेम टेंशन आएगा, राइट, क्योंकि आपकी सेम ही केबल है वो। जितना आपका Suspension केबल में आपका टेंशन आ रहा होगा टी, उतना ही आपका क्या होगा, एंकर केबल में आपका टेंशन आएगा टी, ठीक है। तो आपका फर्स्ट पॉइंट आपको जहाँ पे नोट करना है वो क्या नोट करना है आपको, कि आपका दोनों ही केबल में, Suspension केबल में एंड एंकर केबल, दोनों में ही आपको क्या टेंशन मिलेगा, सेम टेंशन मिलेगा टी। जो आपका सस्पेंशन में मिल रहा होगा वही आपका एंकर केबल में भी आएगा। क्लियर है सभी को? पहला पॉइंट आपका यही कहता है, for this case tension T is, tension T on the cable is same on both the sides, right. First point आपका ये हो गया। देन आपका सेकंड पॉइंट क्या है, vertical pressure on top of pier. तो आपका जो पियर है जिसको हम टावर कह रहे हैं, इसके टॉप में आपका वर्टिकल फोर्स कितना आ रहा होगा, ठीक है, उसको कैलकुलेट करते हैं। तो उसको कैलकुलेट करने के पहले आपको क्या करना पड़ेगा, इन दोनों ही टेंशन को रिजॉल्व करना पड़ेगा, है ना। जो आपके anchor cable and suspension cable में आपका टेंशन मिल रहा है, इसको रिजॉल्व करना पड़ेगा। तो टू रिजॉल्व दिस आपको एंगल्स पता होने चाहिए कि आपके ये एंगल्स कितना बना रहे हैं वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन से, है ना। तो ये एंगल हमने अपने एज्यूम कर लिए हैं कि आपका जो Suspension केबल है वो आपका इस वर्टिकल लाइन से बीटा वन एंगल बना रहा है एंड एंकर केबल आपका इस वर्टिकल लाइन से बीटा टू केबल बना रहा, बीटा टू एंगल बना रहा है, राइट। नाउ हम आपका इन टेंशन्स को रिजॉल्व कर सकते हैं, राइट। तो पहले इनको रिजॉल्व कर लेते हैं, फिर आपका बाद में देखते हैं, ठीक है। तो आपको पता है जिस तरफ आपका एंगल है उस तरफ आपको क्या मिल रहा होगा, कॉस कंपोनेंट मिल रहा होगा। तो एक कंपोनेंट आपको एंकर केबल का मिलेगा, एक आपका Suspension केबल का मिलेगा, राइट। तो इस डायरेक्शन में आपको मिलने वाला है टी cos beta one right ये आपका ड्यू टू Suspension केबल आपका जो यहाँ पे आपका कंपोनेंट आएगा। And due to anchor cable आपका जो कंपोनेंट आएगा वो कितना होगा आपका? T cos beta two right and इनका आपका एक हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट भी आएगा जो आपका इन डायरेक्शंस में आएगा राइट आपकी जो ये डायरेक्शंस है। तो आपका Suspension केबल का जो आपका हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होगा वो कितना होगा आपका? T sine beta one and आपका जो एंकर केबल का कंपोनेंट होगा वो कितना होगा आपका? T sine beta two right तो आपने अब जब केबल्स के टेंशन के कंपोनेंट्स कर दिए हैं रिजॉल्व कर दिया है इसको तो आप इसकी हेल्प से आप वर्टिकल प्रेशर ऑन पियर निकाल सकते हो। तो आपको वर्टिकल जो प्रेशर मिल रहा है पियर पे, काफ़ी क्लियरली आपको शो हो रहा है कि वो कितना है आपका। वो है आपका T cos beta one plus T cos beta two ठीक है, यहाँ पे मैंने आपका बी लिखा है बीटा को, है ना? क्लियर है? तो टी आपका दोनों में सेम है तो आप टी को कॉमन भी ले सकते हो। तो टी को अगर आप कॉमन लेते हो तो आपका ये मिल जाएगा राइट राइट देन आपका सेकंड है आपका हॉरिजॉन्टल फोर्स कितना आ रहा है आपका top on the top of pier तो हॉरिजॉन्टल फोर्सेस का आपको क्या निकाल करना पड़ेगा? आपके हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट्स लेने पड़ेंगे राइट देन आपका हॉरिजॉन्टल जो फोर्स होगा, वो आपको दो मिल रहे हैं, पर दोनों ही की डायरेक्शन आपकी डिफरेंट है अपोजिट डायरेक्शन है। तो डेट इज़ वाई आप पहले T sine beta one minus T sine beta two तो ये आपके हॉरिजॉन्टल फोर्सेस आपको मिल गए in the case of guided pulley support then आपका जो नेक्स्ट केस है, इसको हम यहीं पे समझ लेते हैं। इसी तरीके से आपका ये भी सॉल्व होगा। नेक्स्ट आपका रोलर सपोर्ट है जो कि आपका किसी सैडल पे माउंटेड है राइट तो इस केस में आप देख सकते हो कि आपका एक यहाँ पे एक बॉक्स है जिसमें आपका इस तरफ़ से Suspension केबल अटैच है और लेफ़्ट हैंड साइड से आपका एंकर केबल अटैच है राइट तो यहाँ पे आपको दिख रहा है कि आपकी जो Suspension केबल है और जबकि एंकर केबल है वो दो डिफरेंट केबल्स है।
राइट। तो दैट इज़ वाई आपका जो सस्पेंशन केबल में आपका जो टेंशन मिलेगा वो आपका डिफरेंट होगा जो आपके एंकर केबल में टेंशन मिल रहा होगा, राइट। तो फर्स्ट पॉइंट आपका यही रहेगा कि आपका इस केस में आपका दोनों ही केबल्स में आपका डिफरेंट टेंशन रहेगा, क्योंकि आपके दोनों ही डिफरेंट केबल है, दोनों एक अटैच्ड एक सिंगल केबल नहीं है, राइट। तो horizontal component of tension in suspension cable and anchor cable will be equal since roller do not have any horizontal reactions. यहाँ पे ये काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है आप लोगों के लिए। आप जानते हो कि आपका जो रोलर्स होते हैं वो आपको हॉरिजॉन्टल रिएक्शन नहीं देते हैं, राइट। वो आपका हॉरिजॉन्टल डिस्प्लेसमेंट दे देंगे अगर आपका उसमें हॉरिजॉन्टल फोर्स आएगा। क्लियर है? रोलर्स क्या होते हैं, अगर आप उसमें हॉरिजॉन्टल फोर्स लगाते हो तो वो आपका डिस्प्लेस कर जाएगा, आपको रेजिस्ट नहीं करेगा हॉरिजॉन्टल फोर्सेस को, राइट। तो इस केस में आपको एक ध्यान रखना है, अगर आपका रोलर आपका पियर के ऊपर है तो दैट मीन्स आपका उसमें इक्वल हॉरिजॉन्टल फोर्स लग रहा होगा। अगर उसमें आपका अनइक्वल हॉरिजॉन्टल फोर्स लगेगा तो आपका वो रोलर मूव कर जाएगा, है ना, और आपका टावर से नीचे गिर जाएगा, कुछ ना कुछ हो जाएगा। दैट मीन्स आपका रोलर को इक्विलिब्रियम कंडीशन पे रहने के लिए आपका रोलर एक ही जगह पे रहे, स्टैटिक रहे, उसमें आपका हॉरिजॉन्टल फोर्स इक्वल लगना चाहिए दोनों डायरेक्शन में, राइट। तो जो आपका टी वन का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट होगा that is T one sine beta one, है ना, T one sine beta one, that will be equal to T two का हॉरिजॉन्टल कंपोनेंट जो आपका मिलेगा आपको, टी टू का क्या मिलेगा आपको, T two sine beta two, right. तो दैट इज वाई आपका हॉरिजॉन्टल फोर्स जो है वो आपका इक्वल टू है T one sine beta one and T two sine beta two के। सभी को ये पॉइंट समझ में आया? आई होप आपको आ गया होगा, ठीक है। एंड देन आपका जो नेक्स्ट है vertical pressure on the pier, ये आपका सिमिलर ही रहेगा जैसा आपका गाइडेड पिली सपोर्ट में था, है ना। सेम आपका T one cos beta one plus T two cos beta two, right, क्योंकि वर्टिकल रिएक्शन आपका रोलर सपोर्ट सपोर्ट करता है, है ना। वर्टिकल जो रिएक्शन आएगी आपकी उसको सपोर्ट करेगा, तो आपका दोनों का ही सम आपका ये सपोर्ट करेगा। तो that will be T one cos beta one plus T two cos beta two. Last topic है आपका इस यूडीएल वाले केस पे, है ना। आपका cable subjected to, subjected to UDL पढ़ रहे थे हम आपका, एंड वो आपका कल पढ़ लिया था। तो आज आपका एक हमने प्रेशर ऑन towers देख लिया कि आपका टावर पे क्या प्रेशर मिलता है। एंड लास्ट आपका है temperature stresses in suspension cable, right. क्योंकि आपको पता है कि ड्यू टू टेम्परेचर चेंज आपका मटेरियल की डायमेंशनल प्रॉपर्टी में चेंजेस आते हैं, राइट। मटेरियल आपका क्या करता है, एक्सपेंड करता है एंड कॉन्ट्रैक्ट करता है आपका टेम्परेचर चेंज होने के कारण, राइट। हम आपका सोम में पढ़ चुके हैं इस चीज़ को।
तो सेम आपका यहाँ पर भी होगा। अगर आपका टेम्परेचर चेंज होता है तो आपका जो केबल होगा सस्पेंशन केबल उसमें क्या स्ट्रेसेस डेवलप होंगे आपके राइट कितना आपका थर्मल स्ट्रेसेस उसमें आने वाला है। उसके लिए आपके पास फॉर्मूला होना चाहिए तो वो फॉर्मूला आपका कैसे डिराइव होता है, पहले हम उसको समझ लेते हैं, ठीक है? ताकि आपको न्यूमेरिकल्स में हेल्प मिले आपको, ठीक है? तो पहले आप बात आपको पता है कि अगर आपका टेम्परेचर इंक्रीज करेगा तो आपकी जो लेंथ ऑफ़ द केबल होगी वो इंक्रीज कर जाएगी, राइट? अगर आपका टेम्परेचर डिक्रीज करता है तो आपकी length of the cable decrease कर जाएगी। ये तो काफ़ी नॉर्मल सी चीज़ हो गई जो आपको पता होगी अभी तक, राइट? मान लो आपका ये अभी केबल है एट टेम्परेचर टी वन, है ना? और इस केबल की जो अभी लेंथ है वो आपकी एस है। एंड इस केबल का जो आपका सेंट्रल डिप है आपका वो अभी कितना है? स्मॉल डी है, राइट? फिर मैं आपका टेम्परेचर को इंक्रीज कर रहा हूँ। मैंने आपका टेम्परेचर टी टू कर दिया है। T two is greater than T one. मान लेते हैं कि आपका इंक्रीज किया टेम्परेचर को, तो फॉर that case आपका जो केबल का लेंथ होगा दैट इज़ एस, आपका एस थोड़ा इंक्रीज कर जाएगा, राइट? तो आपका जो एस है वो थोड़ा इंक्रीज कर जाएगा बाय प्लस डी एस कर दिया मैंने आपका इसमें, ठीक है? कुछ इंक्रीमेंट इसकी लेंथ में हो गया एंड उस इंक्रीमेंट को मैंने आपका डी एस मान लिया, राइट? सिमिलरली अगर आपकी केबल की लेंथ इंक्रीज करती है तो जो उसका सेंट्रल डिप होगा ये भी इंक्रीज कर जाएगा, क्योंकि आपकी केबल थोड़ी और नीचे झुक जाएगी, है ना? आपकी लेंथ इंक्रीज करूँगा केबल की मैं तो आपकी सेंट्रल डिप भी थोड़ा इंक्रीज कर जाएगा। तो जो आपका ये सेंट्रल डिप है ये भी आपका थोड़ा इंक्रीज कर जाएगा, डी प्लस डेल्टा डी मान लेते हैं इसको, राइट? तो ये दो चीज़ आपको पता होनी चाहिए, राइट? जब आपकी केबल की टेम्परेचर इंक्रीज कर रहा है तो आपका लेंथ तो इंक्रीज करेगा ही करेगा, साथ में आपका सेंट्रल डिप भी थोड़ा इंक्रीज कर जाएगा, क्लियर? तो वहीं से आपका स्टार्ट करते हैं हम डेरिवेशन को। Let S is will be equal to length of cable and delta S is the change in the length of cable due to change in temperature, right? अगर आपका टेम्परेचर चेंज हो रहा है तो डेल्टा एस आपका लेंथ में चेंज आ रहा है, ठीक है? अगर आपका टेम्परेचर इंक्रीज करेगा तो आपका डेल्टा एस पॉजिटिव होगा, अगर आपका टेम्परेचर डिक्रीज करेगा तो डेल्टा एस आपका नेगेटिव होगा, राइट? सिमिलरली आपका डेल्टा डी क्या है? करस्पॉन्डिंग चेंज इन डिप, है ना? अगर आपका लेंथ इंक्रीज कर रही है तो आपका डिप इंक्रीज कर जाएगा, अगर आपका लेंथ डिक्रीज कर रही है तो डिप आपका डिक्रीज कर जाएगा, ठीक है। And then as we know S is equal to L plus eight by three D square by L. ये आपका, आपका लेंथ ऑफ द केबल का फॉर्मूला होता है जो हमने आपका कल डिराइव किया था, राइट। तो S will be equal to L plus eight by three D square by L. यहाँ पे आपका एल जो आपको दिख रहा है, एल क्या होता है आपका, from A point to B point की लेंथ जो आपकी होती है, right. From one support to next support आपका जो लेंथ होता है उसको हम एल मान लेते हैं, क्लियर है। एंड देन हमने क्या किया है, आपको डिफ्रेंशिएट कर दिया इस, इस इक्वेशन को with respect to D, right. तो जो आपका लेफ्ट हैंड साइड वाली टर्म है वो क्या बन गया आपकी delta S by delta D बन गया है, है ना। एंड जो आपका एल था, एल आपका एक कांस्टेंट रहेगा, तो अगर हम आप कांस्टेंट को आप डी के रिस्पेक्ट में डिफ्रेंशिएट करते हो तो आपको ज़ीरो मिलता है, राइट। कांस्टेंट का डिफ्रेंशिएशन कितना होता है आपका, ज़ीरो होता है, तो हमने इसको ज़ीरो लिख दिया, ठीक है। प्लस एट बाई थ्री आपका कांस्टेंट है, इसको हमने बाहर लिख दिया आपका, है ना। एंड देन आपका डी स्क्वायर का डिफ्रेंशिएशन क्या होगा आपका, टू डी होगा, राइट, ये आपको आता होगा। तो दैट इज वे मैंने आपका आपका मैंने टू डी लिख दिया, ठीक है। एंड एल आपका डिवाइड में ऑलरेडी था यहाँ पर, तो मैंने आपका यहाँ पे थोड़ा सा सॉल्व किया इसको और यहाँ से आपकी डेल्टा एस का वैल्यू निकाला एंड आपका डेल्टा डी का वैल्यू भी निकाल दिया, ठीक है। आपकी थोड़ी इक्वेशन को सिंप्लीफाई करके मैंने डेल्टा डी की वैल्यू निकाल दी है, क्रॉस मल्टीप्लाई किया है नॉर्मल। तो आपका डेल्टा डी कितना आ रहा है आपका, three by sixteen L by D delta S, right. अभी हम आपका थोड़ा और इसको सॉल्व करेंगे। आपका जो है डेल्टा एस है ये हमें नहीं चाहिए, इसको थोड़ा सब्सटीट्यूट करेंगे। तो as we know change in length due to change in temperature is given by delta L equal to L alpha T. ये फॉर्मूला आपने सोम में पढ़ा होगा, delta L is equal to delta L is change in length due to rise in temperature, and ये आपका होता है L multiply by alpha, alpha is coefficient of thermal expansion and T is change in temperature, right. इसे हम डेल्टा टी भी लिखते हैं, यहाँ पे आपका टी लिखा है, ठीक है। तो आपका ये टी क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, चेंज इन टेम्परेचर रिप्रेजेंट कर रहा है, and alpha is coefficient of thermal expansion, clear है। तो ये फॉर्मूला आपने सोम में पढ़ा है। तो फ्रॉम दिस फॉर्मूला आपका जो डेल्टा एस निकाल लेते हैं, आपका जो change in length of cable आया है, delta S will be equal to S multiply by alpha multiply by T, ठीक है। देन हमने इस इक्वेशन में आपकी एस की वैल्यू को पुट कर दिया। एस की वैल्यू आपकी जो फॉर्मूले से आई थी L plus eight by three D square by L, यहाँ पे मैंने एस की वैल्यू को पुट करा है आपका, तो L plus eight by three D square by L आया आपका, ब्रैकेट में अल्फा टी आ गया है ना।
देन आपका हमने अल्फ़ा टी की क्रॉस मल्टीप्लाई दोनों से करी तो आपका एल अल्फ़ा टी आया plus eight by three D square by L alpha T आ गया, है ना। तो जो आपकी ये टर्म है eight by three D square by L, ये आपकी काफ़ी छोटी टर्म है, तो हम इसको नेगलेक्ट कर दे रहे हैं, राइट, क्योंकि आपकी इसकी वैल्यू काफ़ी छोटी ही मिलेगी आपको कंपेरेटिव टू दिस वैल्यू जो आपके बगल में है इसके एल अल्फ़ा टी वाली, राइट। इसके पीछे के रीजंस क्या है आपका, क्योंकि जो आपका डी होता है, डी इज सेंट्रल डिप, इसकी वैल्यू काफ़ी कम होती है, राइट, पॉइंट्स में होती है, और इसका भी हम स्क्वायर कर रहे हैं तो किसी छोटी वैल्यू का हम अगर स्क्वायर करते हैं तो आपकी वो और छोटी बन जाती है। और साथ में आपने यहाँ पे अल्फ़ा भी है और अल्फ़ा आपका ऑलरेडी काफ़ी छोटा होता है, है ना। अल्फ़ा की अगर आप मैं वैल्यू पूछूँ आपसे तो क्या होती है अल्फ़ा की वैल्यू स्टील के लिए, किसी को याद है? Coefficient of thermal expansion for steel क्या होता है?
सर वैल्यू तो याद नहीं है।
हाँ, वैल्यू याद नहीं होगी, राइट। पर जनरली आप अगर देखोगे तो आप क्वेश्चन में
ये तो क्वेश्चन में गिवन था।
Two into ten to
गिवन रहता है, क्वेश्चन में गिवन रहता है, पर मैंने आपको कहा था कि आपको पता होनी चाहिए, नॉर्मल चीज़ है, स्टील की प्रॉपर्टीज़ में आता है आपका ये, राइट। तो ये आपका जनरली होता है,
two into ten to power.
हाँ, 1.2 या फिर 1.1 होता है कहीं कहीं पे, 1.2 इंटू टेन की पावर माइनस सिक्स रहता है, राइट, टेन की पावर माइनस सिक्स पर डिग्री सेल्सियस। तो काफ़ी छोटी टर्म है, टेन की पावर माइनस सिक्स, आप समझ सकते हो कितना पॉइंट में है आपका ये, तो डेफिनेटली आपका ये काफ़ी छोटा आएगा, तो इसलिए हमने इसको नेगलेक्ट कर दिया है। तो delta S will be equal to L alpha T के बराबर हमने आपका निकाल दिया है। फिर इस डेल्टा एस का हम आपका इक्वेशन नंबर वन पे पुट कर देंगे, putting this value in equation number one. कहाँ है आपकी इक्वेशन नंबर वन? ये वाली, राइट। तो यहाँ से आपको delta D will be equal to three by sixteen L by D into L alpha T, यहाँ पे पुट किया आपने डेल्टा एस को, ठीक है। आपने इसको सिंप्लीफाई किया तो आपका डेल्टा डी का ये फॉर्मूला मिल गया। यहाँ तक क्लियर है सभी को?
Yes sir.
हाँ, तो यहाँ पे एक लाइन लिखी है, इसे पढ़ लेते हैं। It is noted that when temperature rises L increases and the and thus delta D will increase, and when temperature decreases L and delta D will also decrease, है ना, ये नॉर्मल सी चीज़ है। देन आपका हम चेक कर लेते हैं कि आपका हॉरिजॉन्टल फोर्सेस एंड स्ट्रेसेस में क्या डिफरेंस आएगा due to change in temperature, right. तो now corresponding change in the value of H due to change in D. अब आपका डेल्टा डी तो हमने कैलकुलेट कर दिया है कि आपका चेंज इन डिप कितना आ रहा है ड्यू टू टेम्परेचर राइज। अब corresponding change in the value of H, अब आपकी एच की वैल्यू में क्या चेंज आएगा due to change in D. H क्या होता है आपका horizontal forces, horizontal reaction at supports, right. जो आपके सपोर्ट्स होते हैं ए एंड बी, वहाँ पे जो आपको हॉरिजॉन्टल रिएक्शन मिल रही होती है वो होती है। तो वो हमने आपका फॉर्मूले से कैलकुलेट की थी for UDL case, H is equal to P L square by eight D, हमने लास्ट लेक्चर में इसे कैलकुलेट किया था। तो from this formula we can see that H is directly proportional to D, right?
Inversely.
हाँ, sorry, H is inversely proportional to D. मैं देख रहा था कि आप लोग अटेंटिव हो कि नहीं हो। गुड, ठीक है। H is inversely proportional to D, that means अगर आपका डी इंक्रीज कर रहा है तो आपका एच क्या करेगा, डिक्रीज करेगा, राइट। तो that is why delta H upon H is equal to minus, minus sign क्या रिप्रेजेंट कर रहा है आपका, इनवर्सली प्रोपोर्शनल को रिप्रेजेंट कर रहा है। अगर आपका डेल्टा डी इंक्रीज करेगा तो आपका डेल्टा एच डिक्रीज कर जाएगा, राइट। तो delta H upon H will be equal to minus delta D upon D. Clear है? माइनस साइन आपका रिप्रेजेंट कर रहा है कि ये आपके इनवर्सली प्रोपोर्शनल है। अगर डेल्टा डी इंक्रीज करेगा तो डेल्टा एच आपका डिक्रीज कर जाएगा। सिमिलरली uh, अगर आपका F is stress in cable है, अगर आपका एफ क्या है, केबल में जो आपका स्ट्रेस आ रहा है, चाहे वो आपका टेंसाइल स्ट्रेस हो चाहे कोई भी स्ट्रेस हो, राइट, तो वो भी आपका इनवर्सली प्रोपोर्शनल होगा डी डी के। अगर आपका डी इंक्रीज करेगा तो आपका स्ट्रेस डिक्रीज कर जाएगा, राइट। दैट इज वाई हमने आपका delta F upon F is equal to delta H upon H and is equal to minus delta D upon D. And यहाँ पे हमने डेल्टा डी की वैल्यू को पुट कर दिया ऊपर फॉर्मूले से, तो minus three upon sixteen L square upon D square alpha T, right. ये थ्री अपॉन सिक्सटीन कहाँ से आई है ये टर्म आपकी? ये टर्म आपकी आई है ऊपर वाले फॉर्मूले से, राइट। यहाँ पे आपने डेल्टा डी का फॉर्मूला निकाला था, राइट। तो मे बी आपको कन्फ्यूजन हो रहा होगा कि एच और एफ है जो आपका एफ आपका वो इन्वर्सली प्रोपोर्शनल क्यों है डी से। देखो तो ये काफ़ी नॉर्मल सी लॉजिकल बात है। लॉजिकल बात जो मैंने आपको हमेशा बताई है कि अगर आपको रेजिस्टेंस मिलेगा तो आपका स्ट्रेसेस डेवलप होगी, राइट। स्ट्रेसेस या रिएक्शंस आपकी बॉडी के अंदर डेवलप होती है, राइट। अगर आपकी बॉडी रेजिस्ट कर रही है तो आपकी रिएक्शंस डेवलप होगी और आपकी स्ट्रेसेस डेवलप होगी, right. And if in case आपकी बॉडी रेजिस्ट नहीं कर रही है, आपकी बॉडी डिफ्लेक्ट कर जा रही है, तो इन दैट केस आपकी स्ट्रेस नहीं डेवलप होगा, है ना, रिएक्शन आपको नहीं मिलेगा। जैसे आपका रोलर होता है, रोलर अगर आपका हॉरिजॉन्टल फोर्स दें हम उसको तो आपका वो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन में मूव कर जाता है, डिस्प्लेस कर जाता है, तो दैट मीन्स आपका वो हॉरिजॉन्टल डायरेक्शन को डेवलप नहीं कर सकता। तो सेम यहाँ पर है, आपका जो डेल्टा डी है, डेल्टा डी इज डिफ्लेक्शन यहाँ, राइट। डेल्टा डी क्या है आपका? सेंट्रल डिफ्लेक्शन है आपका, जो सेंट्रल में आपको डिफ्लेक्शन मिल रहा है सेंटर पॉइंट पे। तो अगर आपका डेल्टा डी इंक्रीज कर रहा है, राइट, आपका डिफ्लेक्शन इंक्रीज कर रहा है, तो दैट मीन्स आपका जो स्ट्रेसेस है, जो आपकी रिएक्शंस है, वो डिक्रीज करेगी। क्लियर हो गया?
Yes sir.
चलिए ठीक है, तो यही दो फॉर्मूले आज हमने पढ़ने थे एंड आपका जो अभी तक हमने फॉर्मूले पढ़े हैं इसके बेसिस पे हम आपका अगली क्लास से न्यूमेरिकल्स को सॉल्व करेंगे, ठीक है।